आज पटना में बुक फेयर लगा हुआ था और मैं गया और सही में जब मैं किताबों के बीच में जाता हूँ तो बड़ी खुशी मिलती है मुझे। ऐसा लगता है कि जैसे नहीं होता है कि बेस्ट प्लेस जो मुझे समझ लीजिए, मेरे लिए बेस्ट प्लेस वही है कि किताबों के बीच में रहूँ। कई किताबें खरीदी मैंने आज, तो उसमें से कुछ किताबें आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ जो मैंने आज परचेज़ किया है। तो सबसे पहली जो किताब है, मैंने भगत सिंह की किताब, इसके बारे में बहुत मैंने सुना था कि मैं नास्तिक क्यों हूँ। ये बड़ी पतली किताब है और किताब के मूल्य मात्र बीस रुपये है। तो बहुत अच्छा लगा मुझे इस किताब को देख के और ये मेरा टारगेट है कि आज रात में ही पढ़ जाऊंगा। जैसे जैसे किताबों को पढ़ूंगा आपसे लाइव क्लास में डिस्कशन करते रहेंगे इस पर। तो पहली किताब है कि मैं नास्तिक क्यों हूँ, भगत सिंह ने खुद लिखा है इसको और जब वो जेल में थे तब उन्होंने किताब इस किताब को लिखा है। थोड़ा सा मैंने इसका एक पेज पढ़ा और मुझे सही में अच्छा लगा कि भगत सिंह जी की सोच उतने कम उम्र में, ये 19-20 साल 18 साल की उम्र में इतनी डेवलप सोच कैसे हो सकती है किसी की। तो ये किताब मतलब फर्स्ट किताब है जो आज मैंने लिया है। दूसरी किताब है जो मेरे फेवरेट राइटर हैं, जिनको मैंने बहुत पढ़ा, बहुत लेट से शुरू किया पढ़ना, ओशो की किताब है आ, नहीं राम बिन ठाव, आ, ये वाली किताब है। आ, इस किताब को पढ़ने की मेरी बहुत इच्छा थी और इसके बारे में सुना हुआ था मैंने। संजोगवश वहाँ ओशो पब्लिकेशन का काउंटर लगा हुआ था बुक फेयर में, वहाँ गया, मैंने दो किताबें ली। एक किताबें जो वहाँ के जो स्टाफ बैठे हुए थे वो बताने लगे ओशो के बारे में, तो मैंने उनको नहीं बताया कि मैंने पहले से पढ़ रखा है ओशो को। मैंने उनसे बोला कि आप एक बुक सजेस्ट कीजिए अपने तरफ से, तो उन्होंने एक दूसरी बुक को सजेस्ट किया कि अभी तक इस बुक में खोला भी नहीं है, वो लेमिनेशन किया हुआ है, मन से मुक्ति मोक्ष है। तो ये वाली किताब सेकंड है ओशो की, मन से मुक्ति मोक्ष है, मोक्ष है। तो दूसरी किताब ये है। इसको जैसे जैसे पढ़ूंगा थोड़ा सा ब्रीफ में हम लोग इस टॉपिक पे और डिटेल बात करेंगे। तीसरी किताब है गीता। मैंने गीता आ, पहले भी डिटेल में बहुत ही मोटी किताब खरीदी थी। इस किताब को भी पढ़ने की मेरी बहुत इच्छा थी कि गीता को पढ़ूं। तो ये प्रभात पब्लिकेशन का है, विनय पत्रालय के द्वारा लिखा हुआ है गीता। गीता सभी के लिए बहुत आसान भाषा में समझाया गया है इसमें गीता के, आ, तो इसलिए इस किताब को मैंने लिया। पतली किताब है ये भी, और हो सकता है इसके माध्यम से जो गीता पढ़ने का मेरा एक ड्रीम है, एक विश लिस्ट था सभी किताबों से ऊपर, क्योंकि गीता मैंने कई बार कोशिश किया पढ़ने का, लेकिन वो कनेक्शन नहीं हो पाया, क्योंकि गीता प्रेस वाला ही गीता था मेरे पास, तो उसमें कनेक्शन नहीं हो पा रहा था। तो इसको मैंने आज पढ़ के देखा दो पेज वहीं बुक स्टॉल में, तो मुझे अच्छा लगा, इसलिए इस किताब को मैंने लिया।
आ, उसके बाद जो किताब लिया है मैंने, लहू है कि तब भी गाता हूँ। लहू है कि तब भी गाता हूँ, पास की किताब है ये। कुछ दिन पहले मैंने पास की एक कविता पढ़ी थी कि सबसे बुरा होता है सपनों का मर जाना, वो कविता इसी किताब से ली गई थी। तो वो तो मैंने ऐसे ही इंटरनेट पर पढ़ा था, लेकिन जब आज इनकी किताब देखी मैंने तो अपने आप को रोक नहीं पाया कि इस किताब को ज़रूर लूँगा। तो ये किताब है लहू है कि तब भी गाता हूँ। तो ये कविताओं का इनका संकलन है पाश का, और इसमें से कुछ कविता अच्छी लगेगी तो वो भी क्लास में हम लोग डिस्कशन करेंगे। उसके बाद एक अगली किताब है, इस किताब का भी जिक्र मैंने कई बार किया है क्लास में, डोमिनिक लैपियर की किताब है फ्रीडम एट मिडनाइट। इसका हिंदी संस्करण मिला मुझे, मैंने इंग्लिश वाला पढ़ा हुआ है और एक बार इच्छा हुई कि हिंदी वाला भी पढ़ के देखता हूँ, तो क्योंकि बहुत सारी चीज़ को डोमिनिक लैपियर की जो इंग्लिश वाली किताब है आ, वो थोड़ा टफ है उसका कुछ लैंग्वेज, तो मैं कई जगह डिस्कनेक्ट हो गया था, तो इसलिए मुझे अच्छा लगा हिंदी की किताब जब मैंने लिया, और इसका ये बिल अंदर ही है, तो इस किताब को मैंने आज खरीदा। इसके बारे में भी डिटेल में कभी बात करेंगे। और दो किताबें और मैंने खरीदा आज, एक तो एंजल्स का है प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिज्म, ये भी किताब आ, हमने कोर्स के दौरान इकोनॉमिक्स में पढ़ा था, मेंस में पढ़ा था, और इनके द्वारा खुद की लिखी किताब जब दिखी तो मैंने ले लिया एक किताब ये। और लास्ट जो किताब है ये रैंडमली मैंने पिक किया, एक बुक स्टॉल पे गया था, वहाँ पे हल्दीराम भुजिया वाले की जीवनी है कि कैसे उन्होंने जीरो से स्टार्ट किया और इतना बड़ा अंपायर खड़ा कर दिया, पाँच हज़ार करोड़ की कंपनी बनाई। तो मुझे अच्छा लगा, मैंने पेज पलट के देखा तो मुझे इस किताब से भी बड़ा मोटिवेशन मिला कि कैसे कोई आदमी जीरो से पाँच हज़ार करोड़ की कंपनी बना रख बनाया उन्होंने। तो इसलिए रैंडमली ये रैंडम पिक है, तो इसको भी पढ़ूंगा। तो ये था आज का किताबों जो मैंने किताबें खरीदी हैं।